नमस्कार जी, मैं मंजू। आज सितंबर की फ़र्स्ट डेट है और आज हम चंदन के सीड ग्रो करेंगे। तो ये जैसे कि आप ये देख रहे हैं तो इनको ग्रो करने से पहले इनके सीड्स को जो है 24 घंटे भिगोना पड़ता है और उसके बाद एक दिन अच्छी तेज़ धूप दिखानी पड़ती है। तो उससे ये क्या है कि इनके जो हार्ड छिलके होते हैं वो क्रैक हो जाते हैं और जर्मिनेशन में इनको हेल्प मिलती है। तो मैंने इन्हें चौबीस के बजाय अड़तालीस घंटा मैंने भिगोया तो नहीं, मैंने चौबीस घंटे इनको भिगो के रखा था। और पर फिर मेरे यहाँ जो है कल पूरा दिन जैसे धूप नहीं थी, बादल थे तो धूप इन्हें अच्छी चाहिए होती है। तो फिर मैंने पानी में ही इन्हें रहने दे दिया तो फिर अड़तालीस घंटे आज हो गए हैं। तो अब मैं आज धूप तो निकली है, पर मैं धूप में नहीं रख रही हूँ, मैं सीधे इन्हें ग्रो कर रही हूँ। तो फिर हम देखेंगे कि क्या रिज़ल्ट रहते हैं। तो जो सीड हमारे पानी में नीचे बैठ जाते हैं वो हमारे सही होते हैं, जो ऊपर तैरते रहते हैं वो फिर हमारे ख़राब होते हैं। तो जब मैंने 24 घंटा तक इन्हें भिगोया तो पाँच सीड, जो टोटल सात सीड हैं, पाँच सीड जो पानी के नीचे बैठ चुके थे और दो तैर रहे थे और फिर वो दो बाद में जो है नीचे बैठे। तो इस तरह से आप ये पानी ले लें ये। तो पहले जो है ये पूरा टाइम तैर ही रहे थे, तो ये इस तरह से। तो जब इनके अंदर अंदर तक इसकी गिरी में पानी रचता बसता है, फिर ये अगर सही सीड जो होते हैं फिर ये नीचे बैठते हैं। तो ये देख लिया इस तरह से। तो अगर जो मैंने तरीका बताया आप उसी तरह से ग्रो करें, जैसे कि सीड्स को लेके आप 24 घंटे भिगो के फिर धूप में आप एक दिन धूप लगवानी है अच्छे से, फिर ग्रो करनी है। तो मैं तो धूप नहीं लगवा पाई, मैंने कारण बता दिया। तो मेरे आपको याद होगा कि मेरे हस्बैंड जो बेंगलोर से तीन प्लांट मेरे लिए इसके लाए थे और चंदन के लेके आए थे, तो दो मैंने रखे थे, एक मैंने अपनी फ्रेंड को गिफ्ट किया था। तो मेरी फ्रेंड ने जो है वो नीचे अपने गार्डन में ज़मीन में लगाया हुआ है और मैंने गमले में लगाए थे। तो ये जो चंदन के प्लांट हैं ये लाल मिट्टी में बहुत अच्छे से चलते हैं, लाल रेतली मिट्टी में अच्छे से ये चलते हैं। और मैंने जो मेरे पास काली मिट्टी थी, ऑर्गेनिक चीज़ें मिला के मैंने उन्हें ग्रो किया था। तो जब बहुत ज़्यादा जब जैसे सर्दी पड़ी थी तो सर्दियों में भी मैंने इन्हें नेट के नीचे ढक के रखा और उस टाइम भी इनकी पत्तियों को थोड़ी प्रॉब्लम होने लगती है। और उसके बाद फिर जब हाई टेम्परेचर जाता है तो तो भी मैंने इसे जो है नेट के नीचे फिर रखा मैंने उसे। तो रात को जैसे विंटर में मैं रखती थी तो छोटा सा नेट का टुकड़ा मैं डाल देती थी ऊपर, ताकि जो फ्रोस्ट वगैरह कई बार पड़ती है तो वो इनको पसंद नहीं आती है। तो उस टाइम भी मेरे बच गए और जब हाई टेम्परेचर था गर्मियों का, उस टाइम भी मैंने बचा लिया। बट अभी बरसात के जो पानी ज़्यादा हो जाने से, जब मैंने उसमें ऑर्गेनिक चीज़ें ज़्यादा मिला रखी थी, उस कारण जो उनकी रूट्स में पानी बैठने से मेरे दोनों प्लांट जो है मर गए। और जो मेरी फ्रेंड का प्लांट है वो अच्छे से उन गर्मी में उनके भी पत्तियाँ मुरझा गई थी, ख़राब हो गई थी, गिर गई थी, पर बरसात में उनकी न्यू लीव्स जो हैं आ गई हैं और चल रहा है उनका प्लांट। तो मैं किसी दिन जाके उस पर वीडियो बनाऊंगी उस प्लांट पे। तो अभी हम ये इसे ग्रो करते हैं तो हम अपनी गलतियों से ही सीखते हैं। और चंदन के प्लांट के पास जब आप ग्रो करते हैं तो इसके जो पास है अरहर की दाल के प्लांट्स होने चाहिए, तो उन्हीं से ये खुराक लेते हैं। नहीं तो आप ऐसे ऐसे इनके बारे में बोला जाता है कि आप अगर ऐसे खुराक इनमें डालते हैं तो वो इन्हें जो है ज़्यादा अच्छे से ले नहीं पाते हैं और उनके जो दाल के प्लांट लगाते हैं उनसे अच्छे से लेते हैं। तो अब मैं ये मैं सीड ग्रो करूँगी, मैं देखती हूँ कि कितने दिन में ये मेरे उगते हैं और क्या रिज़ल्ट रहता है। जो भी रहेगा तो आपके साथ हम शेयर करेंगे। जैसे कि बादाम का आ, मेरे कई भाई बहनों ने बोला कि फ्रिज में रखने के बाद वो ग्रो नहीं होता है, तो मैंने ग्रो किया, वो ग्रो हो गया। और भी कोई कुछ मैं दिखाऊंगी, अभी वीडियो बनाऊंगी किसी चीज़ पे मैं। तो ये अभी ये जो है नर्सरी वाला जो बैग होता है, इसमें मेरा कोई पौधा आया हुआ था तो मैं इसे इस्तेमाल करती हूँ। ये बड़े अच्छे रहते हैं और ड्रेनेज सिस्टम इनमें अच्छा होता है, पानी जो भी बहेगा तो मिट्टी तो अभी भी मेरे ये काली है, जो गार्डन की मिट्टी है, रेत मिली मिट्टी है, जो मैंने खुद तो नहीं मिलाई, जो अपने आप ही मिट्टी में जैसी होती है। तो मैं इसी में ग्रो करूँगी। फिर जब मेरे निकल आएंगे ये प्लांट, देखती हूँ कितने दिनों के बाद, तो बरसात में इन्हें ग्रो किया जाता है। तो उसके बाद मैं फिर इन्हें जो है लाल मिट्टी में ग्रो करना पसंद करूँगी। और अरहर की दाल के मैं जो पौधे लगा ही नहीं पाई थी, तो ये सातों के सातों सीड मैं डाल दूँगी, ये ऐसे इतने में गहरे में, ताकि गिलहरियाँ ना निकालें इसके सीड। तो एक इंच तक हम दबा देते हैं इन्हें, एक या दो इंच तक आप दबा सकते हैं इन्हें। ये हार्ड है, इनको निकलने में टाइम लगेगा अभी। तो जो बारीक सीड होते हैं हमारे, ये तीन लगाए हैं, अब तीन इस तरफ लगाऊंगी और एक बीच में। और जो हार्ड वाले सीड होते हैं उन्हें हम एक दो इंच गहरे में लगाते हैं। और जो सीड जो हमारे जैसे बीजों के बड़े हल्के हल्के होते हैं, पेपरी सीड वगैरह, तो उनको तो हम सिर्फ ऊपर ही रखते हैं, नहीं तो वो ज़्यादा पानी से ख़राब हो जाते हैं। तो ये है सीड्स लगाने का तरीका बस। तो अब देखते हैं क्या रिजल्ट रहते हैं। इस तरह से ये मैंने लगा दिया है। और जो मेरी फ्रेंड का प्लांट जब बड़ा हो जाएगा, तो अभी तो छोटा है, तो छोटे में कहा जाता है कि उसमें मॉइस्चर की भी ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो कई बारी हम अपनी गलतियों से सीखते हैं। जो इस बारी मैंने गलतियाँ की हैं, तो फिर मैं नेक्स्ट टाइम जब मेरे पास जहाँ प्लांट आएगा, जहाँ मेरे ये अपने निकल आएंगे, तो फिर मैं अगली बारी वो मिस्टेक्स नहीं करूँगी। तो बस अब इसमें पानी दे देना है हमने ऐसे।
ये। और अब मैं इसे रखूँगी जो सुबह के इसे तीन चार घंटे की जहाँ पे धूप मिले। तो आजकल बहुत तेज़ धूप है तो इसी जगह में रखूँगी। पर रखूँगी मैं किसी गमले में जिसमें मैं रोज़ पानी जिसमें मुझे देना पड़ता है तो उसी में मैं रखूँगी। ताकि ऐसा ना हो कि साइड में कहीं पड़ा रहे तो मैं भूल ही जाऊँ इसकी केयर करने तो फिर ये मेरे सीड ख़राब ही हो जाएँ। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें कि अगर आप अलग से किसी छोटे उसमें चीज़ में ग्रो कर रहे हैं। तो चलते चलते मैं ये दिखा दूँ कि मेरे कई भाई बहनों में आज मैंने वीडियो डाला था सुबह सितंबर अक्टूबर में लगाए जाने वाले फ्लावर्स के बारे में। तो अपने यहाँ का टेम्परेचर देख लें तो मेरे यहाँ अक्टूबर में भी एसी चलता है और गर्मी होती है। तो मैं कई सारे जो फ्लावर्स हैं उन्हें अभी भी लगाना पसंद करती हूँ। सितंबर के शुरू में भी जो हार्डी होते हैं, कुछ सितंबर एंड में और कुछ मैं अक्टूबर के पहले हफ़्ते, दूसरे, तीसरे या पंद्रह नवंबर से पहले तक जो मेरे छूट जाते हैं, पंद्रह नवंबर से पहले तक लगाती हूँ, जो बाद में लगते हैं वो बाद में फ्लावर्स आते हैं। तो ये जो होली होक मेरे अपने आप ही ग्रो हो गए हैं तो ये देखिए इस पर फूल भी खिल रहा है, पर जैसे विंटर के मौसम में खिलता है वो उसे चाहिए, वो चीज़ नहीं है अभी। तो गर्मी पड़ रही है ना तो इस तरह से तो मैं इससे होली होक को मेरे खूब सारे अपने आप ही प्लांट उगे हुए हैं, मैंने लगाए नहीं है तो इन्हें मैं अक्टूबर में ही ग्रो करूँगी। और वैसे अगर अभी आप कर देते हैं, अब चल रहे हैं तो अच्छे अगर केयर करते हैं तो वो फिर अच्छे वो भी फूल देंगे। पर मैं, मेरे पास क्योंकि अभी खूब सारे लगे पड़े हैं, अपने आप ही निकले हुए हैं। और ये मेरे गार्डन में कोरियोप्सिस भी ये खिल रहे हैं। बाकी जेवरिना होली हो को तो आप ग्रो कर दीजिए। क्योंकि इस बार ही मैंने की ही नहीं ग्रो, लेट हो गई मैं, अभी लेट की है मैंने ग्रो, जो मैंने वीडियो बताया, बनाया था अभी। तो लास्ट ईयर तो मेरे सितंबर में खिलना भी स्टार्ट हो चुके थे। तो ये देखिए हमेशा की तरह मेरा वाटर हाइसिंथ, कितने प्यारे इसके फूल हैं, बहुत ही खूबसूरत। ये देख रहे हैं कैसा फूल है। नमस्ते जी।